Hello students, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल Brown Study में। आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूं जो कि होने वाला है महाद्वीप के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा, हर एक एग्जाम में आपको महाद्वीप से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो को कम्प्लीटली पूरा वॉच करिएगा। आज मैंने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फाइंड करके इस pdf में रखे हैं, तो इस वीडियो को पूरा वॉच जरूर करिएगा और जो भी स्टूडेंट्स नए हो चैनल पर वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा, बोला गया है यहाँ पर विश्व में कुल कितने महाद्वीप हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि विश्व में कुल कितने महाद्वीप हैं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाना है आठ। क्या हो जाएगा? आठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब काफ़ी स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट होगा कि सात क्यों नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी बुक्स जो हैं वो अभी भी आपको सात महाद्वीप के बारे में ही बताती हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि आठवां महाद्वीप जो है वो आपका जी लैंड नाम से है। आपको जैसा कि पता होगा कि जी लैंड को आठवें महाद्वीप के रूप में काफ़ी बुक्स मानती हैं और काफ़ी बुक्स नहीं भी मानती हैं। इसलिए यहाँ पर आपको ये चीज़ याद रखनी है कि जो आपका आठवां महाद्वीप है वो भी इसमें ऐड हो चुका है, इसलिए आपके कितने महाद्वीप बनते हैं, तो यहाँ पर आपके आठ महाद्वीप बनते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा सेकंड नंबर, बोला गया यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। यहाँ पर आपको बताना है कि विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर एशिया महाद्वीप। क्या हो जाएगा? एशिया महाद्वीप आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा थर्ड नंबर, बोला गया यहाँ पर विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर अब यहाँ पर आपका हो जाना है ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा फोर्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। Most important question exam purpose से। जैसा कि आपको इस क्वेश्चन को पढ़ के ही समझ में आ रहा होगा, श्वेत महाद्वीप अर्थात जो पूरा सफ़ेद दिखाई दे, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अंटार्कटिका, क्योंकि आपको भी पता होगा कि वहाँ पर हमेशा बर्फ गिरती ही रहती है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा फिफ्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप कहा जाता है। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसे अंध महाद्वीप कहते हैं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर हो जाना है अफ्रीका महाद्वीप। क्या हो जाएगा? अफ्रीका महाद्वीप आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा सिक्स नंबर, बोला गया यहाँ पर किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है। यहाँ पर आपको बताना ये है कि कौन सा ऐसा महाद्वीप है जहाँ पर आपका एटलस पर्वत स्थित है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर यहाँ पर हो जाना है अफ्रीका महाद्वीप। क्या हो जाएगा?
अफ्रीका महाद्वीप राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा सेवेंथ नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। यहाँ पर आपको बेसिकली बताना है कि यहाँ पर महाद्वीप जो होते हैं उनमें से कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसे प्रायद्वीपीय महाद्वीप कहते हैं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाना है यूरोप महाद्वीप। क्या हो जाएगा? यूरोप आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ने से पहले जो स्टूडेंट्स नए हो चैनल में वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसी अमेजिंग वीडियोस हर एक टॉपिक से रिलेटेड लाता रहता हूँ। तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर क्लिक कर लें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है यहाँ पर एट नंबर, बोला गया है यहाँ पर अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाना है माउंट किलिमंजारो। क्या हो जाएगा? माउंट किलिमंजारो आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से, क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम्स में ये देखने को मिला है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है नाइन्थ नंबर, भूल गए यहाँ पर एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है। आप सभी को पता होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट। क्या हो जाएगा? Mount Everest right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है टेंथ नंबर, भूल गए यहाँ पर यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है। अब यहाँ पर आपको यूरोप का बताना है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है माउंट एल्ब्रुस। क्या हो जाएगा? माउंट एल्ब्रुस आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा इलेवेंथ नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको बताना है कि महाद्वीपों का महाद्वीप किसे कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एशिया महाद्वीप। क्या हो जाएगा? एशिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा ट्वेल्व नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप को द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि प्रायद्वीपीय महाद्वीप अगर पूछा जाए आपका, तो वहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अभी मैंने जस्ट ऊपर बताया कि यूरोप आपका प्रायद्वीपीय महाद्वीप कहलाता है। अब यहाँ आपको बताना है द्वीपीय महाद्वीप किसे कहते हैं, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा थर्टीन नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत तथा मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ऐसा एक महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं एक साथ गुजरती हैं। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाना है अफ्रीका महाद्वीप। क्या हो जाएगा? अफ्रीका आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है फोर्टीन नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना है कि कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसे मानव घर के नाम से जाना जाता है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाना है एशिया महाद्वीप। क्या हो जाएगा?
एशिया आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि एशिया में ज़्यादा पॉपुलेशन है, जिस वजह से इसे मानव घर भी कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है फिफ्टीन नंबर, बोला गया यहाँ पर किस महाद्वीप का विस्तार चारों गोलार्धों में है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको बताना है कि कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसका विस्तार पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी और दक्षिणी चारों गोलार्धों में है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाना है अफ्रीका। क्या हो जाएगा? अफ्रीका आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है सिक्सटीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है कैस्पियन सागर। क्या हो जाएगा? कैस्पियन सागर राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है सेवनटीन नंबर, बोल गए यहाँ पर अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? यहाँ पर आपको अफ्रीका महाद्वीप की झील बतानी है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर यहाँ पर आपका हो जाना है विक्टोरिया झील। क्या हो जाएगा? विक्टोरिया झील आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा एटीन नंबर, भूल गए यहाँ पर किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहा जाता है? यहाँ पर आपको बताना है अब कि पठारी महाद्वीप किसे कहा जाता है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं। राइट आंसर आपका हो जाना है अफ्रीका। क्या हो जाएगा? अफ्रीका आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है नाइनटीन नंबर, बोला गया यहाँ पर सर्वाधिक देश किस महाद्वीप में है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसमें सबसे ज़्यादा देश हैं। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप। क्या हो जाएगा? अफ्रीका महाद्वीप आपका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको मैं बता दूं कि अफ्रीका महाद्वीप में कुल आपके 54 कंट्रीज़ रहती हैं, या आप बोल सकते हैं कि कुल आपके वहाँ पर देशों की संख्या है चौवन। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा ट्वेंटी नंबर, भूल गए यहाँ पर एशिया महाद्वीप में कुल कितने देश आते हैं? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है अड़तालीस। क्या हो जाएगा? अड़तालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर, बोल गए यहाँ पर यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? यहाँ पर आपको बताना है कि यूरोप महाद्वीप जो है वहाँ की सबसे लंबी नदी कौन सी है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है वोल्गा नदी। क्या हो जाएगा? वोल्गा नदी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा ट्वेंटी टू नंबर, बोला गए यहाँ पर अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो यहाँ पर अब आपको बताना है कि अफ्रीका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली नदी का क्या नाम है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। राइट आंसर हो जाना है नील नदी। क्या हो जाएगा? नील नदी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है ट्वेंटी थर्ड नंबर, भूल गए यहाँ पर दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? यहाँ पर आपको बताना है कि दक्षिणी अमेरिका जो है उसमें प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, राइट आंसर हो जाना है अमेजन नदी। क्या हो जाएगा? अमेजन नदी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा 24 नंबर, बोला गया यहाँ पर कौन सा महाद्वीप पूर्णतया बर्फ से ढका रहता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी को इस क्वेश्चन का आंसर पता भी होगा। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है अंटार्कटिका महाद्वीप। क्या हो जाएगा? अंटार्कटिका आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर आपसे बोला गया है महाद्वीपों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? अर्थात आपको बताना यह है कि महाद्वीपों का जो विस्तार है वो सबसे अधिक किस महाद्वीप में है। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, राइट आंसर हो जाना है यहाँ पर यूरोप महाद्वीप। क्या हो जाएगा? यूरोप महाद्वीप आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आपके सभी के सभी इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समाप्त होते हैं। जिन भी स्टूडेंट्स को इसका pdf चाहिए हो वो हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको डेली के डेली pdf और साथ में स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करा दिया जाता है, जिससे कि आपको पढ़ने में और भी ज़्यादा आसानी हो जाए। तो यहाँ पर आपको telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे ज्वाइन करना मत भूलिएगा। और साथ में जो स्टूडेंट्स नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए। रोजाना आपको ऐसी अमेजिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। साथ में इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए कल मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।